वाहिगुरुजी का खाल साथ वाहिगुरुजी की फत्रेश वाहिगुरुजी इक ओहंकार सत्नाम कतापुरक निर्पहो निर्वैर अकाल मूरत अजुनी सैभं गुर्परसाथ वाहिगुरुजी का खाल साथ वाहिगुरुजी की फत्रेश गुरुपे आरेो कल अपा तीसरी पौड़ी दे और संजन्दा जतन कीता सीए आज अपा इस तोगे चल दे हम अठ आज अपा समझन्दा जतन करांगे आउ सबतों पहला इस पौड़ी दा जो मूल पाठ है ओ एक वरी कर लेए साचा साहिब साच नाए पाख्या पाओ अपार आखें मंगें दे दे दात करे दातार पेर के गहर खिये जित दिसे दरबार मोहो के बोलन बोली है जेत सोन तरे पेयार अमरे तवेला साच नाओ वड्याई वीचार करमी आवै कपड़ा नदरी मोख दुआर सब आप पे सचया वाइफ जी आप जी ने जिस पौड़ी दा पार्ट सनया है जब जी साहिब दी चौथी पौड़ी इस दा मोल पार्थ आप जी ने सर्वन किता है पहली है तिन पौड़ीयां जिवें के अपकल डिसकास किता सी के एह हुकम दे कंसेप्ट नो एक्स्प्लेइन करन लई उस दे जीवन दे वेच महांता एक सिख दे जीवने चली की इंपॉर्टेंस है सानु ओ समझाओंदा जितन साथ गुरू नानिक दे जी ने कीता सी विशा इस तो अग्ये चल्दा है पहले तिन पॉड़िया विश्था साथ गुरू ने सानु ऐ समझाया है कि किस तरह साड़ा जीवन साड़े जीवन दा हर अंग हर करम हर काम जड़ा है ओ अकाल पुरख दे हुकम दे मताबक होना चाहिए पाव जो और्डर वाई गुरू ने इस्टेबलिश कीता है सनु उदे नाल इंट्यून होके अपना जीवन बितावना चाहिए उदे दूसरा अल्टरनेटिव जिरा सद्गुरू ने साठे सामने रखेया सी ओए सी कि जदों बंदा हुकम दे विच जीवन नहीं जीवनदा तक उस दा कारण में एक ही है कि मनुख अपनी हमें दे विच जीवन जी रहा है पाव उस दी हमें इतनी पारू हो गई है कि उसमों अकाल पुरक्ते बनाए नियम, सिस्टम, ओर्डर जड़ा होदा है जिस ओर्डर दे विचे दुनिया चल रही है वो उस दी उलंगना करनी चांदा है एक जेहा जीवन है जो मनुख नो हमेशा दुख ही दुख दिन्दा है संसारक तो औरते भी बहुत दुख दिन्दा है कई वार थोड़ चिरे सुख भी दे दिन्दा है पर जितों तक आत्मक तिस दीवी सुख दी गल है एक कदे भी सफल नहीं हो सकता है अपने जीवन नोचवक नाल इनन्टीम करें हुप दा जीवन जीवन दि काशिश करें सद्वर्भ अग्यज़ चल दे हैं सादे जीवन दा एक दूज़ा ऐसपेक्ट है वाँ गुरुबाणी दे बाहत इंपॉर्टेंस दी गहीं घुई है डो यौ शाइद कोई पंक्तियां कोछ ऐसी हो नो शाइद ही ऐसा कोई टिकाना लबे कए जिते सद्क्रु में बार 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 शानु नाम नार जूड़ना नाव दियां नशेप्ट रूए क्लियर करते हैं नाम जपना किनू कहने हैं वह भी दस्दे हैं तो इक इस पौरी जिनियां तुका हन इना तुका देविच शचनाएं पाख्या पाओ अपार वो जड़ा सच्या साहिब है जन्हों सद्गरू जी ने एक्स्प्लेइन कीता सी मूल मंतर देविच पाव सच्या मीन सदा थिर हमेशा सच रहन वाला मालक जड़ा है साहिवदा मतलब मालक है साहिवदा एक मतलब सर्व शक्ति मान भी है तो ओ सर्व शक्ति मान मालक जो सदा थिर रहन वाला है ओ सदा इश्ट है उस सदा जो निया है ओ भी उसे परही ओ सकाल पुरख देवांगी सदा थिर रहन वाला पाव सिदीवी है नियाकारी है इतने नाई जो लफ़ज वड़ते आगया है ओ नाम दे अर्थां दे विच नहीं वड़ते आगया है अलागे बहुत सारे विदोवानने इसते अर्च नाम भी कीते हम। पर जे इसी इनु देख्या जावे वेकरन दे मताबख देख्या जावे ता ए नयाए दा एक शौट फॉर्म पाव नियम या नयाए है। उस दा नया है। उस दा नियम है जड़ा के इस दुनिया ना चला र कि आए ता एक शकल अख्तियार कर लेंदा है क्योंकि नाइद विच जड़ा है वह सही नहीं बैठता इत्थे एही अर्थ है के नियाईदी शॉट वांग है वैसे जो नाए शब्द हैं इता एक होर अर्थ हुई असी जबजी साविची अगे जाके दिखांगे के तीरत नावां जेतिस पावां विन पाने के नाए करी उथे एह नाए स्पेलिंग नहीं हैं हालांके उचारन उथे फड़ा जिया फरक हो जावेगा उथे इशनान या न सकाल पुरक सदा थिर रहन वाला सर्वशक्ति मान मालक है उस दा नया पाव उस दा जो इस्टैबलिश कीता हुए नियम है इस संसार दा ब्रहमंड दा ओवी सदीवी है सच्चा है पाव यह है कि जए इसी ओस सकाल पुरक दे नाल जुड़ना है ते सनु ओस दे नियमा दे म आगे सद्गरों केह ने हम पाक्या पाव अपार पाक्या दा पाॉ है भाशा पाशा है भोली जिस तरह बोलेया जांदा है पाउ दा अर्थ है प्रेंड और शबत जड़ा है यह फिर अकाल पुरक दे लिया है कि ओफ अकाल पुरक अपार है पेहनत है उस दा परावाद नही पाया जासकता। पाक्या पाउदा अर्थ है के ओव अकाल ौदिछ दिल पाशा प्रेम दी हैं। अलार के क royalty दो नहीं अपार प्रेम काई के भी इस दा अर्थ किता है पर इस दा जो अर्थ बढदा है कि ओस अकाल पुरुछ दी जिली पाशा है उस दी जो बोली है ओप्रेम है यह थे बोली दा अर्थ ऐसी लिमिटेड सेंस दे विच वह नहीं ले सकते हैं कि मैं हुड तो और्डिनल गल कर रही है थे पंचबी बोली विच गल कर रही है सारीय बोलियां बरबर हाँ तो अकाल पुर्थ इस तरह बोल के भी साटेनल गल नहीं करदा है उन्हें गल करनता तरीका कुछ होर है साटेनल सानौ उन्हें किस तरह उन्हें अपनी गल कनवे करनी है पावनावाः दे थरू वचाराः दे थरू ओ अलग है तो पाख्या दा अर्थ पाशा ही है पर आजेस यह नू लएए ता इस दा अर्थ हे बंदा है कि अकाल पुरक्ट दा सडे नाल गल्बत करन्दा या होर एप्रोप्येटली अगर ज़िए कई है कि सडे नाल कम्यूनिकेट करन्दा जो टंग है ओ प्रेम है वो अपार प्रभू साडे नाल जदों भी किसे भी तरीके नाल गल करता है, वो प्रेम दे राही ही गल करता है, ता की मतलब होया, इस चीज दा की मतलब होया, कि जे प्रभू ने साडे नाल गल करनी है, ता वो प्रेम दी पाशा वेच गल करेगा, ता फिर असी उदे नाल के पाशा विच गल करा है यह किसे बंदेनों फ्रेंच चांदी है ता कुदर्ती गल है कि सानु उदेनल फ्रेंच इची गल करनी पए ही जी राबधी पाशाई प्रेम है तो एदा मतलब हे उसपश्ट हो गया कि जी उसी उदेनल गल करनी है उदेनल कम्यूनिकेट करना है तो सद्गुरु सद्गुर्श कह रहा हैं कि यही उदा सच्चा नियम है कि ओस धी पाशा ही जिदे विज ओस अडेनल करता है कमिनिकेट करता है या असी ओदेनल कमिनिकेट करना है तासनु प्रेम दे विज रहना पर है करनी करनी है तब पाशा कोई ऑल्टरनेटिव सठीकल होड कोई नहीं प्रेंट वे लावा कोई नहीं सठ्ड़ नसे ुटनी नहीं सिर्ख सिर्फ इककोई हो सकती है वना सठीनल प्रेंच सठीनल प्रेंच फृद दाता है आख्या मंग दे दात करें दातार प्रिम्नाल ही चीज़ दातां देना है और इस दुनिया दे विच आसी बार बार सारे ही जीव बेहंत जीव हर वेले कुछ ना कुछ मंग दे ही हां असी किसे पर हुस्तान दे बीच चले जाईए जो भी उस्ते इश्ट हुंदा है उदे अगे खड़े सिर्फ होना दे अगे हत जोड के पला फैला के हत फैला के कि पेंटियक करन्वाले माख लए पर गल्दी सम्झे़ लग जान दी किसी कि निया को दाता हो दे को लो माई लेह पर ओड्अ और्धार देन वाला दाता इन्ने परेमनाल पर्या है Ö dieta है कर ऑस सार्वालों ही दाता देई जा रहे है देही जारहा है देही जारहा हैіє तो अग्ल सद्गरु ने सफनों दस्या के लैनवाले खदम हो जैनदे हन जैनं मुक् chopping ज्याज़ा पर देनवालद कदी थखदा नहीं तो ओधतार इनना वड़ा है क्यों क्योंकि उदी पाशा ही प्रेम है वो प्रेम दी पाशा दे विच ही सडेनल गल करता है इते एक अर्थ होर विदवन्ना ने कीते हैं वो केंदे हैं के वो सकाल पुरक्ष दी पाशा मोड आफ कम्यूनिकेशन प्रेम है ते जड़े ओदे प्रेमी हन पगत जन भन अउदे करल प्रेमी ही दाथ मंगे देहन अधार मंगीशन तए द आपके इसरों प्रॉड़ में कि अईया करें तो फिर को को सब्सक्राइए भी एक समय परेंडाद है है जर्थ हेए है तो पर फिर कर्ना किया जर्थ किया में धर्रभाद में चर्ञाइए पक्रफिता। अशी अगर ओदे दरबार दे वििंच पहुंच्ना है पर ओदे तक पहुंच – ता फिर अशी ओदे अगे की पेटा करिए इस वाल सारे साभ्यसांने खड़ा वह गया। के ओदे अगे की रखी है की पेटा करिये। की टूवा दिय ओदे अगे जड़ो उसी किसे बज़र्ग को बड़े को जाने हाँ तो साठी तैजीब है कि ऐसी खाली हत नहीं जाने तो फिर केर गह रखी है जित जिस्साय दरबार उन्हें थे दरबार दार था था जिक ते ए नहां ले लिए है कि एक फिजिकल स्पेस है जमें च्युम्हार राजिया दार वार हुंदा है यह दनियावी अफ्सला दार्वार लगा हमाँ है कोई फिजिकल स्पेस तक पहुंचेंदी कालर नहीं है इधर दारत है के ओ और्ष्था जिन वीच्छिए और आखिवे किपॉन जाई है कि यह कोई एक चिन पंगड़ा धर्शन या चिन पंगड़ी हाजरी नहीं है इते दरबाव दे विच पॉँच जाना पाव उसी उधी हजुदी पाउंच जाईए उधी हजुदी दा जीवन जीन लाईबाईए पाव उदे नल जुड जाईए उदे नल बिलकुल ही यो सड़ा जीवन हो जाए कि जवे उसी उदे हाजरी विची अपना जीवन जीव रहे है तो सद्धिरू केंदे हन कि इस स्वाल पैदा हो गया कि उदे अग्ये की रखी है तो असी रखी है भी की कि जड़ साड़ कुछ है ही नहीं अपना देन जो का सिर्फ एक काल पुलक दे जितियां हुई ही दातां साड़ कुछ है नहीं तो जिसके लो लह नहीं यहां ने उदे गई हो देता हाया उदा रख सकते हैं यहां सी मतसी यह समझिए किसी किसे तर्म स्थान ते जाके को वड़ी रकम पेट कर देए को वड़ी वस्तू कींटी वस्तू दुनलब वस्तू पेट कर देए तो पता नहीं शायर सड़ा इस सब्सक्राइब हो जाएगा क्योंकि यह वर्तारा सारी दुनिया दे विच चलता आ रहा है जिनने जिनने वड़े वड़े तनवान हुंदे हैं उन्हाने पावे किनने पापा नालतां के उन्हां कमाया हुए उन सुनने चांदी ते जी यह होरो निका कीम्ती वस्तू आनियों पेटा देए समझ दे हैं कि उन्हाने पता नहीं की प्राप्ती कर ली है उन्हान शाहिद राप्ता वहां नाल जुड़ी गया है उन्हों दी किर्पा अधाते होई गई है पर सब्सक्रू की कहने हैं कि यह ता दाता प्रकाल पुर रिख दिया हुए हैं यह ठीक है कि उसी यह दाता हुई हो देगे ना क्योंकि ओ तर्म स्थान भी जड़े हैं उन्हानों यह इसी बनोना है सुन्दर बनोना है उन्हान देख फैसिल्टीज क्रियेट करनी हैं यह सारा कुछ हो सकता है पर यह नहीं इसी समझ सकते के इसी इस तरीके ना बन्यावी वस्ता दी पेटा दे दिती ते असी ओदी कौन जामाने है तो यह वस्ता देनना लो कालपुरख जड़ा है वह राजी नहीं होंदा सनु अपनी हजूरी विच नहीं लगे जानदा तो शायद कोई ऐसे बोल ही हों जिनन बोलन दे नाल ही वह साड़े ते किरपा करते सनु प्यार करन लग जाए यह भी ता हो सकता है न मुहों के बोलन बोली है जित सोन तरे प्यार असी अपने मुह तो केड़े ऐसे बोल बोली है जिननन सोन के ओ अकाल पुरक सड़े ते तुठपवे सनु प्यार करन लाए लगे सनु अपना बना लगे सड़े ते किरपा करते वे तक की कोई ऐसे बोल भी है ता फिर स्वाल उ बोलन बोली है लार्थ एही है कि सड़ा जीवन किसा हो जावे car क्योंक्छ सबीज ज़िवन जिस तरा ना सड़ा जीवन हम लुग कि प्यार परी बोली नहीं बोल सकते यह साड़े जीवन दे विच प्यार है तो शायद साड़े लिए कुसे वाली बोली बोलने में अखी हो जावे तो बोलन बोली है ता असी सिर्फ फिजीकली लेंगवज दी शेप दे विच लेके लिमिट नहीं करना चाहिए यह था बोला दी गाली ही है कि असी मौ तो की बोलन बोल बोल बोली है और एदा एक करती है कि अपने जीवन नो कि हुझे बनाई है कि साड़े मूँ कैसे बोल निकलन जिन्हान सून के ओकाल पुरक साड़े ना प्यार करन लग जावे तो सद्गुरु अग्य गल करते हैं अम्रित वेला सचनाव वड़े आई वीचार उन एक वड़ा सिदात सनु दे रहे हैं सद्गुरु जिरे बारे असी अक्सर जिरे सब्विद्वान हन कथाकार हन ओस अनु अक्सर दे बारे प्रेजना करते रहें दे हैं जो पूर्ण टेकादा समाह हुए शान्ती दा समाह हुए खेड़े दा समाह हुए तो ओस खेड़े दा समाह पैर आंधी रात जड़ी अखीला पैर रादा है पावसुरज दे निकलंतों एक पैर पहला कि जे एक पैर दिगनती गिनिये ता चावी कंटे आठ पैर ते एक पैर तिन कंटे दा हुए पाल जिस सूरज निकलन दे समय तो जो इस तो पहला दा तिन कंटे दा समय है उसनों अक्सर अम्रित वेला केंदे सभी पाशा दे विच सिखी दी पाशा विच ओस समय नों अम्रित वेला किया आजाना है तो ओ जो पूरान खेडाओ दा समय मन्ने आजाना है क्योंकि हले वोस वेले दुमिया भी पाज़ी दौड़ शुरू नहीं होई हुए उन्दी शौर शुराबा शुरू नहीं होया एक पवित्तर समय मन्ने जानदा है जब केवल नेचर भी साउन सी साथे तक पहुंच दी हैं बिलकुल महाल सुखाइना हवा साफ शांती दा समय सब्सक्रू कहने हैं के साच नाव साच दा पाव सदा थेर रहन वाला सदा थेर रहन वाला नाव नाव दे अर्थवी अगरसी जो आम के जंदेहन के अकाल पुरक दा नाम जो है ओ सिम्रेया जावे अमरित वेले देविच अकाल पुरक दा नाम याद किता जावे नाम लेया जावे ते वड़ेयाई विचार ते ओधिया वड़ेयाईया दी विचार कीती जावे तो पूरी पंक्ति दे पावे बने के प सब्सक्राइब करते हैं कि इस पंक्ति दे अर्था ने बारे थोड़ी ची सानु टूंगा इनल विचार करनी बन दी है क्योंकि एक थौट ऐसी भी है कि अम्रे तवेला केवल उस समेंदा नाम नहीं इस अगों सड़ा जो जीवन है मनुखा दे है जिसनों उसी कहन दे हैं कि अकाल पुरुख ने किर्पा करके सानु यह दे दिती है तो ए जनम जड़ा सानु मिलिया है ए जनम समुच्चे तौरते ही अम्रे तवेला है ए पूरा जनम ही सिम्रन करनवासते है ते ए पूरा जनम ही उस अकाल पुरुख दिया वड तो आपा इस बैस विच नहीं पहुआँगे इना जो केड़ा ठीक है किड़ा गल्त है क्योंकि जो पहला पार्ट कीते हैं वह लगपक स्वर्परवानत है पर जिड़ा एक दूसरे अर्थन देविच पॉइंट सब्सक्राइब रखेया जा रहे है जो विचार एदी तह देव स्वेरे उठके सुचेत होके इश्णान करके नाम दा सिम्रन कर लेया तो फिर उस तो बाद सड़ी गल मुक्ती क्योंकि सिखी विच ऐसा कोई बदान नहीं है यह अमरित वेला जो शब्द वर्टेया गया है इदा अर्थ ते उससे समय तो ही मन्या जादा है पर इस दा अर् अर्ट वेले दे विच जिम्रन कर लेया ते उस तो बाद जड़ी गल है ओ पसी अपनी दुन्यावी कार्वेहार दे विच रुज गए ते अमरित वेले ऐसी जो कुछ कीता है उस चीज दो उसी तो ले जाईए क्योंकि सिखीता गल कर दी है उसकाल पुरक दे नाल चुड़ दी अठ पहर अठे पहर एक तेल वेली गल करती है साथे आम तवर्द दे एक कहावत जो वटी जान दी है के हथकारवाल ते चित करतारवाल ते वैसे भी जदो उस प्रमु दी याद दी सास गरास दी गल कर दे हां तो फिर ता उठथा पहर दी क्योंकि सास ता साथे अठे पहर ही चल रहे हैं तो इस दा अर्थ की होया फिर अमरित वेला क्योंकि होर थावा दे उत्ते भी साथगुरा ने सानु रात दे आखीर ले पैर दी जरी गल कीती है जिदे विच मतलब चौथे पैर है सवाक है ओ गल कीती है या चिरी चोकी पाव फुटी सानु साथगुरा जड़ा ने अनिका थावाते ओवी प्रेवना जिती है कि अमरित वेला मनुद्ध जड़ा जात्ता चौथा पैर है वह इस कम दे लही सनु वर्तना चाहिए है या आपा यहों कि यह कि वह सटे लही ज़रूरी है पर ओस वेले इंपॉर्टेंस से क्यों है अपा इस गल नू यह समझ लेंदे हैं क्योंकि जड़े दोनों वियूजे सकते जा रहे हैं अपा उना दोनानों मिला के दोहां तो इलाहा ले लही है कि हमरे तवेले नू अगर इसी एक रिचूल बना लगांगे कि स्वेरे बैठ लेया नाम जप लेया बानी पढ़ लेई वड़ाई विचार कर लेया कितन कर लेया सुन लेया ता फिर गल जड़ी है वो दूड़ी रहे जाए जड़ों तक असी अठे पहर ओस प्रवुदी हजूरी देविच याद करन देविच नहीं अपना समान दोन है ता फिर अम्रत वेले लिवहांता नू सानू यह लेना चाहिए है कि जिवें एक गवईया एक लंबी गायकी करन तो पहला अपने गले नू अलाप देना सुर करदा है या एक वजंतरी अपने साज नू जाओं तो पहला कि तो परफॉर्मेंस देनी हुए काम करना हुए उनने तो उस तो पहला उनू सुर करदा है या कोई कारिगर अपने काम देविच काम शुरू करन तो पहले अपने झावजारांदाना जोड़ना अपनी सुर्त ऱ्हार के ना जोडव साथी सारे दियू चार आख Times in sh icon जोडना इस करके अमने तुवेले दी इंपार्टेंस तोता इंकार कीता नहीं जा सकता पर ना ले दे एवी सनु समझ लएना चाहिदा है कि ए गल सिरुफ अमने तुवेले तक सीमत नहीं है ए पूरे कार विहार दे विच ही असी जो भी काम करिये साधी वस्ता साधी कोशिश होनी चाह हुए हथ सड़े काम कार वाल हों पर चित दे अंदर जड़ी थर्राहट है ट्यूनिंग है वो करतार दे ना लोनी चाहिए तो अमरे तुवेला सज्ज नौ वड़े आई वीच है कर्मी आवै कपड़ा नदरी मोख दुआ है इस पंक्तिर अर्थ जो किते गए हैं कि जो अर्भी फार्षी थो आया है उस दे अर्थन मेर उस दी मेर दे नाल ही सुनु कपड़ा मिलदा है जो कपड़ा लफज है उग गुरवानी दे विच कुछ कुवार ही आया है पते इस दा अर्थ हर्था दे उते जो है ओ सिर्थ सलादा कपड़ा है जिस तरह साहिभ शरी गुर्णानिक देवजी दी उचारी होई एक पौड़ी है हाँ टाड़ी वे काराय लाया उस देवे सद्गरु फरमांदे हन के सची सिफ्ट सला कपड़ा पाया तो इते कपड़ा दे अर्थ सची सिफ्ट सला किते गए हन जो उस अकाल पूर रखने मैंनों अपनी हजूरी दे बुलाके एक सिरो पाओ दे रूप विच्ट मेरे गड़े विच्ट अपनी सिफ्ट सला दा कपड़ा पाया देता कपड़ा दा अर्थ पाब सिफ्ट सला ही है इसे तरह ही होड़ Olvitaite लफज वर्टिया गया है सिफ्ट करम सरम का कपड़ा मांगां हरगन नानक रवत रह हैं तो कपड़ा दे अर्थ हन उस अकाल को रख दी सिर्थ सला ता इस दे अर्थ बने के उस अकाल को रख दी मेहर दे नाल, किर्पा दे नाल, उस दे करम दे नाल ही उस दी सिर्थ सला दी दात मिल दी है नदरी मोख दवार ते नदरी दा अर्थ वी कर्मी वालाई है कि उस दी मेर दे नाल ही सानु मोख दवार दी प्राप्ती है इतने मोख दा अर्थ जो चार पदार्थां दे विच केया जन्दा है जो सुनात्मी मात दे वक्ष शास्त्रा दे विच मन्निया गया है जिसनों मुख्ती केया जन्दा है मोख्ष केया जन्दा है या वक्ष दर्माने विचारा ने आपको अपनी टर्म्स हो दे वास्ते रखियां या जैन मात दे विच बुद मात दे विच के वल्ले दी प्राप् करना है या इते गुर्मत देविच मोख शबता है पर इस दे अर्थ की हैं सनु इते बारे भी थोड़ा जा विचार करना पएगा क्योंकि गुर्बानी देविच्टी सद्गुरु ने सद्धे सामने एक स्वाल खड़ा कर देता मुखत न चाहो मुखत ना चाहो मन प्रीट चरं कम ला रहा है इक बम वुक्ती नहीं चाहिबनना बर्ध्र मला कव लिए मूख दी किती जंदी है तो मौख दा अर्थ एही लेा जंदा है कि मुनोख अपने बंधन अतों अजाद हो ऑग पनन किस चीज दे हम बंधन हन साथ़ा विकारा दे बंधन हन साथे कर्मा मेड़े काम जो उसे करनेदे हैं उनना में हैं जांच विकारह दे या माया इस चीजहां दें माकी य। चीजहां हिला हिसानों बनने रखते ह। ठी साथ जाने हैं कि उसी में से जदों सी अपने जीवने विच लिएंगे जदो उसी जीवन जिएंदे हां ता ए मोख दी जन्हों सी बंद खलासी केंदे हां ता उस बंद खलासी दी गल हो रही है ए बंद खलासी मिलना ही विकारा तो मुक्ती मिलना ही सड़े वास्ते मुक्ती दादवार है इस तो इलावा हुर के से मुखती ही काहत साढ़े मन देुछ नहीं है । इस्टिष प्रभुद यGU इन rij वे रखेंगे यह साढ़े मुख्त दुवारा है। नानक एवे जानियां सब आपे सचया। अगे सत्गरुजी कहते हैं कि जदो सनु हे नानक इस तरीके देनाल पाव उदी सिर्थ सलाह करन देनाल, अमरे तवेला, सच नाओ, वड़े आई वीचार, कर्मी आवय कपड़ा, नदरी मोख दौार, ए टांग है उस प्रभुनु जा सब आपे सचया, फिर उसी कह सकते हैं कि ओ सचयार ही सब आपे पाव, ओ सब पसे मजूद है, हर जगाते है, हर जगाते हाजर है, उसी जो भी जीवन जीवना है, वो दी हजूरी विच जीना है, इते जानी है दा, यह सिरफ इंट्रिलेक्ट्टिल अंडर्स्टेंग तक गल है, इन्नों एक एक्सपीरियंशल जानन दी गल्ब इसी समझ सकते हैं, यह एक्सपीरियंस करता है, कि ओ सचयार ही हर थान दे उते है, यह ओ अवस्ता है, जदो साड़ा जीवन फिर हजूरी दा जीवन हो जाना है, असी जीवन दे सारे कम यहों करते हैं, जमें उस प्रभू कर दे ही मुझना है, तो शान मँखीष मुझना हो जीवन करते हैं, है इस आपाव जुझन एंटे घृतियंने आनननू को यह साटगरू कहाल की हाने टोनों दे साह penis सुझै। पहली गलता समझन वाली ये है कि ओ साहिब सचयार है जमें के आखरी पंक्ती देविच ओ सकाल को रखते वास्ते सचयार लफस वरते आ गया है उस सचयार वाही ग्रू अपार है उस्दा अशी हद बनना पारावार अशी नहीं पासे कि वो सिर्फ आप ही सत değil W नहीं है उस दा नियावी साथ है उस दा नियावी सच्चा है सदीवी है नियावी पूरण है उस दा सिस्टम भी सच्चा है जो पाशा है जिस दे नाल साड़े वीच कम्यूनिकेट करदा है ओ प्रेम है और ओ प्रेम दी पाशा दे नाल ही साड़े नाल गल करदा है तब आवे होया कि सनु भी सान्नु यू से नाल प्रेम दे नाल ढुक सरस्ति दी विफ ऑग जो विफाने उन कampa केशन करनी तत्म प्रेम दे नाल ही करनी पहें ग्लैसे यू इसकी को हो मदैं मादने ही 그래도 आcock कि ना प्रेम विच प्रैसे का विफ biggest प्रेकर वेया है eur sensor आता है कि वो हमेशा साननों दाता देदा ही रहनदा है तो फिर ऐसे दाते दे अगे असी ओधे की रखिये असी की रखिये की पेड़ करिये की टवास नो देए कि जिस दे नाल असी ओधे हजुरी दे विच पहुंच जाईए तो स्वाल पैदा होया कि असी ओधे की पेटा करिये पर सबकुछ सकते नहीं क्योंकि सब कुछ सब्सक्राइब को दाता आदा ही देता हुए है तो फिर इस वाल दा जवाब साननों लगना पेएगा सब्सक्राइब प्यार करन लग जावे कैसे वस्ता आवे कि असी उदे नाल जुड़ जाए कि इस दा है अमरे तुवेले उठके वह सच्चे प्रभू दे नाम दा सिम्रन करना वड़ेया दी विचार करने वड़ेया दी विचार करने ताके आशी अपने जीवन नों ही उस दिया वड़ेया दे विच पिजावया उस्ती सिफ्थ विच पिजावया जीवन बना सकीये पावे संसार कोई कम करिये साठा व दिया वड़ेया वड़े विच सुर्थ सटी जुड़े होगे इसका उंदेले सथ गुरू ने किया कि अम्रिट वेला जो राध्दा चौथ है वय विषेश त्यान देना पहेगा इदेले विषेश जदन करना पहेगा खाच समा करना पहेगा तो एस समा इसका उनले सब्सक्रतना समा है एही समासानों ओदे अगे पेट करना पगरेगा, क्योंकि ऐसा करके ही असी ही ओस दी याद दे विच जुड़न जुगे बन सकते हैं, जदो उसी ऐसा करते हैं, तो सड़े मन दी अवस्था, सड़े जीवन दी अवस्था ओदे नाल जुड़ जानदी है, अथे असी ओदे ना सब्सक्राइब कर दोए या साड़ी बंद खलासी दी दाथ होए ओ अकाल पुरख दी मेहर दे नाल ही प्रापत हो सकती है कर्मी आवाय कपड़ा नदरी मोख दुआर ते सद्गरू केंदे हनके जदो ओदी मेर हो जाएगी असी ओदी अवड़याईया ओदे नाम दे विच ओदी मेर दे नाल सड़ेले ही मोख दवार खुल जावेगा ता नानक एवाय जानी है सब आपे सचे आँ फिर सन्नों ओदी मजूदगी हर थांदे उत्ते दिसेगी फिर असी जीवन दा कोई भी कम करना हुए ता असी ओ इसे तरह ही करांगे कि जिवें ओस दी हजूरी कुछ भी गल हुए ता असी ओदी हजूरी दे विच पहुंच सकते हैं असी ओदी हजूरी वाला जीवन बतीत कर सकते हैं तो यह अगर देखिए ते सद्गुरु जी ने हूं सनूं नाम मारग दे उत्ते तोरंदी गल कीती है कि उस अकाल पुरुक्ते ना जोडन लही सिख जीवन दे विच नाम दी की इंपॉर्टेंस है मैं मेसिज देख रहे हैं सी एक वीर जी ने किया है कि ओ इस पौड़ी दी अपनी अंडर्स्टेंडिंग भी शेर करनी चांदे हैं तो मैं एंपी वीर जी ने उकेंदा है कि वो बेंती कर दा है कि ओ इते बाड़े देखन के क इस देखने मैं वाई गुड़ी का खालसा वाई गुड़ी की वाई जी की वाई